यूपी के बुलंद शहर में दबंगो के होसले लगतार बुलंद होते जा रहे हैं दबंगो ने देश की रक्षा करने वाले जवान के परिवार पर हमला किया है दबंगो ने फॉज़े की पत्नी, साली और बच्चों के साथ मारपीच की दुर्वेवार किया और पीड़ित परिवार ने स्सपी ऑफिस बहुचकर इस मामले में नियाय के गुखार लगाई है परिवार का कहना है के शुकायत के बाद भी सलेमपूर पुलिस दबंगो के खिलाफ कारवाई करने को तयार नहीं है वही ग्राम प्रधान भी पिड़ित फौजरी और उसके परिवार पर दबाव लगातार बना रही है वही मामला अलाधिकारियों के संग्यान में आने के बाद आरुपियों के खिलाफ जल से ज्वल मुकदमा दर्ज करने के आदेश भी जारी कर दिये गए है बुलंच ऐसे ये वाक्या सामने आया जहां सैनिक के परिवार पर दबंगों ने हमला किया है उसकी पत्नी और बच्चों के साथ मार पीच की गई हालकि पिड़ितों ने पुलिस टेशन जाकर मामले की रिपोर्ट भी लिखाई है और पुलिस ने कारवाई का आश्वासन भी दिया है इस घटना के बाद यही सामने आ रहा है कि दबंगों के होसले लगतार बुलंद होते वो इन सरा रहे हैं वो सानिकों के परिवार को भी नहीं बक्ष रहे